Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 11th of July 2021. तो गाइज आज है तारीख 11 जुलाई 2021 और है संडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है बहुत ही ज़्यादा जानी मानी कंट्री को, एंटीगुआ एंड बरबूडा को, जो कि पिछले कुछ दिनों में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में भी देखने को मिला है। तो देखना मैप में कहाँ पर एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखने के बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल। आपको मालूम होगा अफगानिस्तान के अंदर आज के टाइम पर क्या सिचुएशन क्रिएट हो रही है। तालिबान ने बहुत सारी जगह को कैप्चर कर लिया है वहाँ पर, और कल हमने एक आर्टिकल पढ़ा था जहाँ पर तालिबान ने क्लेम किया है 85% जो टेरिटरीज़ हैं एक तरीके से उनको कैप्चर कर लिया गया है इसके द्वारा। अभी क्या हो रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा ये कैप्चरिंग देखने को मिल रही है तालिबान के द्वारा। उसी वजह से इंडिया ने अपने कंसुलेट स्टाफ को वापस बुला लिया है ताकि जो है कोई कॉन्फ्लिक्ट्स वगैरह क्रिएट ना हो। जो भी डिप्लोमेट्स हैं या फिर आईटीबीपी पर्सनल हैं वो सब दिल्ली रिटर्न हो रहे हैं ताकि कोई आप कह सकते हो कॉन्फ्लिक्ट्स ना क्रिएट हो जाए अफगानिस्तान के अंदर। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे जिस तरीके से तालिबान आज के टाइम पर पूरा पूरा कंट्रोल ले रहा है अफगानिस्तान टेरिटरी के ऊपर, और ये कंट्रोल लगातार बढ़ता हुआ आ रहा है। उसी तरीके से यहाँ पर इंडिया ने भी डिसाइड कर लिया है कि ये अपने कंसुलेट को टेम्प्ररी बेसिस पर बंद कर देगा, ठीक है, मतलब कि आने वाले टाइम पर जैसे सिचुएशन इंप्रूव होगी उसके हिसाब से वापस से ओपन करे जाएंगे। बट यहाँ पर इन कंसुलेट को अभी के लिए बंद कर दिया जाएगा जो कि कंदाहार के अंदर है। और उसी के साथ इंडिया ने अपना एक इंडियन एयरफोर्स फ्लाइट को भेज दिया है ताकि वहाँ से 50 डिप्लोमेट हो गए या फिर पर्सनल हो गए इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस के, तो इन सबको वापस से दिल्ली लाया जाए। और ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट सोर्सेज ने खुद बताई हैं। अब यहाँ पे देखो एक चीज़ आपने वर्ड सुना होगा कंसुलेट, है ना। तो एक कंसुलेट एग्जैक्टली क्या होता है, जैसे हमारी एम्बेसी होती है ना, उसी तरीके से कंसुलेट होता है जिसको हम लोग दूतावास बोलते हैं, लेकिन दोनों के अंदर कुछ डिफरेंस होता है। कंसुलेट आपको देखने को मिलेगा, जगह जगह पर देखने को मिलते हैं। जो एम्बेसी होती है वो एक पर्टिकुलर कैपिटल के अंदर होती है, जैसे कि अफगानिस्तान हो गया। अगर इंडिया की एम्बेसी अगर अफगानिस्तान के अंदर होगी तो कहाँ पर होगी? अफगानिस्तान की कैपिटल काबुल के अंदर होगी। या फिर कहीं पर भी किसी भी कंट्री की कैपिटल में आपको एम्बेसी देखने को मिल जाती है, जैसे कि बहुत सारी कंट्रीज़ की एम्बेसी आपको दिल्ली के अंदर देखने को मिलती है। तो उसी तरीके से यहाँ पे क्या होता है, जो दूसरा कंसुलेट होता है, कंसुलेट जो छोटे छोटे ऑफिस होते हैं। अब देखो जो दोनों का काम होता है वीज़ाज वगैरह से रिगार्डिंग, तो काफ़ी जो ये एम्बेसी होता है, एम्बेसी के अंदर सारा काम हो जाता है, लेकिन कंसुलेट के अंदर कुछ लिमिटेड वर्क्स होते हैं। तो ये कुछ छोटा मोटा डिफरेंस है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। तो ये कंसुलेट को बंद कर कर अपने स्टाफ को वापस बुला रहा है भारत, ऐसा यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया है, क्योंकि कांदाहार में आज के टाइम पर सिचुएशन काफ़ी बुरी क्रिएट हुई है और हो सकता है कि आने वाले टाइम पे तालिबान कांदाहार के अंदर भी काफ़ी कुछ कैप्चर करता हुआ नजर आए, क्योंकि एग्जैक्टली 1990 की अगर हम बात करें तो कांदाहार एक तरीके से हेडक्वार्टर हुआ करता था इनका। तो आज के टाइम पर कोई इनसे आप कह सकते हो डिस्प्यूट ना क्रिएट हो जाए, उस वजह से इंडिया को अपना यहाँ पर कंसुलेट स्टाफ को वापस बुलाना पड़ रहा है। और उसी के साथ यहाँ पर यह बोला गया है जो इंडियन एम्बेसी है काबुल के अंदर और जो कंसुलेट है Mazar e Sharif in Balkh province remain operational, ये जो यहाँ पर दो जगह पर, जैसे कि मैंने बताया काबुल के अंदर एम्बेसी है भारत की, ठीक है, तो वो वर्क करती रहेगी, वो ऑपरेशनल रहेगी। उसी के साथ एक कंसुलेट है कहाँ पर, मज़ार शरीफ पर, वो भी वर्क करता हुआ नजर आएगा। लेकिन यहाँ पर जो भी यहाँ पे आप कह सकते हो कंदाहार वाला रीजन है, वहाँ से हम लोग कंसुलेट के स्टाफ्स को ये बुला रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पे ये भी बोला गया है कि आने वाले टाइम पर जैसे ही सिचुएशन इंप्रूव होती है then हम लोग यहाँ पर वापस से जाएंगे, ठीक है, वापस से उन कंसुलेट्स को ओपन किया जाएगा, क्योंकि इसको टेम्प्रेरी बेसिस पर शट डाउन किया जा रहा है, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, खासकर आपको याद रखना है अफगानिस्तान के अंदर क्या क्राइसिस चल रहा है। काफ़ी बार हम लोगों ने इसके बारे में डिस्कशन कर रखा है, आगे भी आपको बहुत सारे आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे इस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर। नेक्स्ट एक छोटा सा आर्टिकल है जहां पर गवर्नमेंट का जो इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेंडिंग है वो काफ़ी हद तक कम हो गया है, ऐसा यहाँ पर स्टेटमेंट दिया गया है। तो आप देख पाओगे यहाँ पर बोला यह जा रहा है क्वार्टर वन की बात हो रही है। हाँ, पहले मैंने जब क्वार्टर एक बार मतलब क्या हुआ, मैंने क्वार्टर के बारे में आपको काफ़ी बार समझा रखा है, लेकिन बीच में क्या होता है एक बार मैंने क्वार्टर्स के बारे में नहीं समझाया था, तो बहुत सारे कमेंट्स ये भी आए थे ये क्वार्टर होता क्या एग्जैक्टली। तो मैं आपको बता दूं, देखो बहुत सिंपल है, एक साल के अंदर आपको चार क्वार्टर देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब ये चार क्वार्टर कौन से होते हैं? एक क्वार्टर होता है तीन महीने का, और आपको मालूम होगा जो एक साल है वो आ, आप कह सकते हो फाइनेंशियल ईयर है, ठीक है। फाइनेंशियल ईयर कब से स्टार्ट होता है? फर्स्ट ऑफ अप्रैल से स्टार्ट होता है, थर्टी फर्स्ट मार्च तक जाता है। अब मान लो ये जो हमारा साल दो हज़ार इक्कीस बाईस है, ठीक है, ये फाइनेंशियल ईयर का क्या, इसका कैसे काउंट होगा? तो साल दो हज़ार इक्कीस बाईस का फाइनेंशियल ऐसे काउंट होगा, फर्स्ट अप्रैल 2021 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 को यहाँ पर ये साल एंड होगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, तीन तीन महीने का ये क्वार्टर होता है, तो जैसे कि अप्रैल मई जून एक क्वार्टर हो गया, फिर उसका जुलाई अगस्त सितंबर एक क्वार्टर हो गया, फिर उसके बाद अक्टूबर नवंबर दिसंबर एक क्वार्टर हो गया, फिर उसके बाद 2022 के जो तीन महीने हो गए जनवरी फरवरी मार्च, ये आपका चौथा क्वार्टर हो गया। तो अभी यहाँ पर बात करी गई है इस पर्टिकुलर क्वार्टर की, जो पहला वाला क्वार्टर है, यहाँ पर गवर्नमेंट की जो स्पेंडिंग है इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेंडिंग वो काफ़ी हद तक कम होती हुई नज़र आई है। रीजंस आपको मालूम ही है, काफ़ी कुछ शटडाउन है और इनफैक्ट अभी कुछ ये पिछले महीनों में तो काफ़ी कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई हैं, ऑक्सीजन क्राइसिस प्लस जो कोविड के केसेस हैं, सेकेंड वेव देखने को मिली है। तो ये सारे रीजंस हैं जिसकी वजह से यहाँ पर स्पेंडिंग वगैरह काफ़ी हद तक डाउन हुई है। उसके साथ यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग स्पेंडिंग की अगर हम लोग बात करें, इन्वेस्टमेंट वगैरह भी डाउन हुआ है, मैन्युफैक्चरिंग स्पेंडिंग भी काफ़ी हद तक कम हुई है, ठीक है। हर एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर बताई गई है। फिलहाल आपको यहाँ पर अलग अलग एरिया के अंदर नहीं जाननी है, ज़्यादा जो डेटा वगैरह है उसको कलेक्ट नहीं करना है। फिलहाल आप एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन रख सकते हो कि जो इन्वेस्टमेंट वगैरह इंडिया का वो भी काफ़ी हद तक डाउन हो गया, ठीक है। जो इंफ्रा स्पेंडिंग है सॉरी वो काफ़ी हद तक कम हुई है। नेक्स्ट आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है और आने वाले टाइम पे आपको बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में ये कवर होता हुआ नजर आएगा। तो यूपी पैनल ने यहाँ पर एक तरीके से टू चाइल्ड नॉर्म प्लान को रेडी कर लिया है। अब क्या है ये एग्जैक्टली, तो हम बात करेंगे। तो देखो, Uttar Pradesh state law commission ने एक ड्राफ्ट बनाया है, तो आपको ध्यान रखना है अभी के लिए ये ड्राफ्ट बिल है, अब इसको पास नहीं हुआ है, तो अभी ड्राफ्ट बिल है, अभी इसके रिगार्डिंग यहाँ पर सजेशंस मांगे गए हैं। तो नाम है draft bill for population control. Uttar Pradesh के अंदर पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर इंप्लीमेंट करी जाएंगी और वो क्या क्या कैसे कैसे होने वाला है। तो देखो, जैसे यहाँ पर ये लॉ आता है तो एक व्यक्ति है, अगर उसके पास दो से ज़्यादा बच्चे हैं, दो से ज़्यादा चिल्ड्रन हैं, तो उसको बहुत सारे बेनिफिट्स नहीं मिलने वाले हैं, ऐसा बोला गया है। साथ ही साथ यहाँ पे आप कह सकते हो गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड बहुत सारी वेलफेयर स्कीम्स होती हैं, उनका फ़ायदा भी वो लोग नहीं ले पाएंगे जिनके दो से ज़्यादा बच्चे होंगे, ठीक है। और भी बहुत सारी आप कह सकते हो बेनिफिट्स होते हैं, बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, वो सब चीज़ें यहाँ पर नहीं मिलने वाले उन लोगों को, ऐसा यहाँ पे बोला गया है, ताकि जो पॉपुलेशन है यहाँ की उसको कंट्रोल किया जा सके। और उसके बाद ये भी बोला गया है, ये जो लॉ है यहाँ पर ये इम्प्लीकेबल होता है किसके ऊपर, मान लो कोई व्यक्ति है उसने अगर इस ड्राफ्ट का उल्लंघन किया, मतलब कि दो बच्चों से ज़्यादा हैं, तो फिर ये लॉ क्या करेगा, ये इन वो जो व्यक्ति है वो इनएलिजिबल हो जाएगा to apply for state government jobs, मतलब कि जो यूपी के अंदर जो भी सरकारी नौकरियां होंगी, ठीक है, उनको भी यहाँ पर वो एक तरीके से उनके लिए अप्लाई नहीं कर सकता है, ऐसा यहाँ पर स्टेटमेंट दिया गया है। इस ड्राफ्ट के अंदर ये सारी चीज़ें रहने वाली हैं। और जॉब्स के अलावा आप कह सकते हो गवर्नमेंट के अंदर, गवर्नमेंट सर्विसेज के अंदर कोई भी प्रमोशंस वगैरह या फिर एनी काइंड ऑफ सब्सिडी वगैरह नहीं मिलने वाली है, ऐसा यहाँ पर कुछ बोला जा रहा है। अब ये सारे जो प्रोविजंस हैं ये आपको देखने को मिलेंगे एक साल बाद, जैसे यहाँ पर चीज़ें आती हैं उसके बाद एक साल बाद आपको ये लागू होते हुए नज़र आएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ का यहाँ पर कहना यह है कि जो ये 11 जुलाई है, यानी कि आज की तारीख है, आज के दिन ये उत्तर प्रदेश जो पॉपुलेशन पॉलिसी है 2021 से लेकर 30 तक की जो चलाई गई है, इसको लॉन्च करने की बात करी गई है, ठीक है। आज जो इसको लॉन्च किया जाएगा और आपको ध्यान रखना है आज 11 जुलाई है और आज एक और दिन मनाया जाता है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, ठीक है। तो उसी दिवस पर यहाँ पर इन चीज़ों को देखने को मिल रहा है कि और मतलब और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। अभी क्या होगा, ये ड्राफ्ट पूरा रेडी है, अब यहाँ पर इसको लॉन्च किया जाएगा, देन उसके बाद भी आने वाले टाइम पे बहुत सारी हम लोग को आर्टिकल्स इसके ऊपर देखने को मिलने वाले हैं, बहुत सारी न्यूज़ आपको एडिटोरियल के अंदर देखने को मिलने वाली है। तो इसके बारे में डिस्कशन आने वाले टाइम पर होता रहेगा। फिलहाल आप एक छोटा सा आइडिया रख सकते हो ताकि आगे कोई आर्टिकल आए तो उसको आप लोग आराम से कवर कर सको।
उसके बाद यहाँ पे कैश इंसेंटिव्स के बारे में बात करी गई है कि मान लो एक बच्चा है किसी के पास, ठीक है, या तो उसको कैश इंसेंटिव्स भी काफ़ी हद तक मिलेगा, लेकिन किसी के पास दो से ज़्यादा बच्चे हैं तो उनको इंसेंटिव्स वगैरह भी नहीं मिलने वाला। जैसे कि यहाँ पर स्टेटमेंट ये दिया गया है कि मान लो किसी के पास एक लड़का है तो उसको अस्सी हज़ार रुपये की वन टाइम पेमेंट मिलने वाली है, और क्या फिर किसी के पास एक लड़की है तो उसको एक लाख की वन टाइम पेमेंट मिलने वाली है। ऐसा ही यहाँ पर सब कुछ देखने को मिलेगा। फिलहाल देखते हैं आने वाले टाइम पे कैसे चीज़ें इंप्लीमेंट होती हैं। ओके, नेक्स्ट आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा जहां पर बोला गया है सिक्किम ब्लॉसम्स, यहां पर फूल खिल गए हैं। State home to 27% of India's flowering plants. अब भारत के अंदर जितने भी फ्लावरिंग स्पीशीज़ आपको देखने को मिलेंगी उसकी 27% आपको सिक्किम के अंदर देखने को मिल जाएंगी। खासकर बात तो यह है कि सिक्किम एक स्मॉलेस्ट स्टेट आपको देखने को मिलेगा। इंडिया का लगभग 1% लैंड मास कवर करता है, लेकिन फिर भी इंडिया की अगर हम ओवरऑल फ्लावरिंग प्लांट्स के बारे में बात करें तो 27% के जो फ्लावरिंग प्लांट्स हैं वो आपको सिक्किम के अंदर देखने को मिलेंगे। और ये सब एक स्टडीज़ करी गई थी और हाल ही में पब्लिकेशन दिया गया है बोटानिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा, ठीक है। इन्होंने बताया कि लगभग 4912 नेचुरल अकरिंग स्पीशीज़ आपको देखने को मिल पाएंगी इस छोटे से सिक्किम स्टेट के अंदर। और उसके बाद लगभग आज के टाइम पर total number of natural species कितनी है तो वो 18,004 स्पीशीज़ आपको देखने को मिलेंगी, जिसके अंदर 4000 से भी ज़्यादा लगभग 5000 के आसपास की जो प्रजातियां हैं वो सिक्किम के अंदर देखने को मिल जाएंगी। और ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है क्योंकि वहाँ पर उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर आपको सबसे ज़्यादा फ्लावरिंग प्लांट्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। ओके, और इसके अंदर कुछ ज़्यादा दिया नहीं गया है, अभी यहाँ पर एक दो फूलों का नाम दिया गया है और फिलहाल इसके अंदर अभी आप देख पाओगे कुछ भी ज़्यादा इतनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं है, ठीक है। अब देखो एक चीज़ और बता दूँ, कुछ फ्लावर्स को लेकर सर्वे वगैरह किया गया है तो उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन है लास्ट में, इसके बारे में याद भी रख सकते हो या फिर छोड़ भी सकते हो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ यहाँ पर आता है एक छोटा सा आर्टिकल जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला है don't reveal identity in sexual offences. देखो अगर कोई यहाँ पर सेक्सुअल ऑफेंस होता है, कोई सेक्सुअल क्राइम होता है, तो वहाँ पर आपको आइडेंटिटी रिवील नहीं करनी है, ऐसा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का कहना है। जो भी विक्टिम की प्राइवेसी है उसको रेस्पेक्ट करनी है, उसकी प्राइवेसी को मेंटेन करके रखना है। जैसे कि मान लो कोई रेप केस है तो वहाँ पर रेप जिस वीमेन का हुआ है, जो विक्टिम है, उसका एक तरीके से नाम वगैरह रिवील नहीं किया जाएगा, ऐसा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला है, ठीक है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखा जाए, ऐसा यहाँ पर ट्रायल जज से बोला गया कि आप लोगों को कोई भी आइडेंटिटी रिवील नहीं करनी है, खासकर विक्टिम्स के रिगार्डिंग किसी भी सेक्सुअल ऑफेंसेस के अंदर, ठीक है। कोर्ट ने यह भी बोला जो प्राइवेटाइजेशन है या फिर प्राइवेसी है उसकी एक तरीके से आपको रिस्पेक्ट करनी चाहिए और इन चीज़ों को मेंटेन करके रखना है, ठीक है। जो ऑब्जर्वेशंस वगैरह आए हैं क्योंकि इसका पहले उल्लंघन हुआ, ठीक है, कहीं पर विक्टिम का नाम बताया गया है, तो उसी वजह से यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने अपने ये सारे स्टेटमेंट्स दिए हैं कि बोला कि देखो इस चीज़ के ऊपर ध्यान रखना चाहिए। देन उसके बाद यहाँ पे एक सेक्शन के बारे में बात हुई है, सेक्शन 228A, ठीक है, आपको ध्यान रखना है section 228A of the Indian Penal Code.
ये क्या बोलता है, ये प्रोहिबिट करता है publication of the identity of rape victims. अगर आपसे पूछा जाए तो यहाँ पे तो इस आर्टिकल के बारे में आप लोग मेंशन कर सकते हो, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इसके अंदर भी आपको देखने को मिलेगा कि जो रेप विक्टिम्स है उसकी पब्लिकेशन के ऊपर प्रोहिबिशन लगा हुआ है, मतलब कि कहीं ना कहीं रोक लगी हुई है। तो इन चीज़ों के बारे में हमारे सेक्शंस में भी देखने को मिलेगा, तो ये चीज़ें फॉलोअप होनी चाहिए, ऐसा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का आपको स्टेटमेंट देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट आर्टिकल, वियतनाम ने अपॉइंट कर लिया है अपना पहला ऑनरेरी कंसुल इन इंडिया। अब उसी वजह से आर्टिकल न्यूज़ में है, वन डे एग्जाम से पूछा जा सकता है। साथ ही साथ आप लोग क्या कर सकते हो, जब इंटरनेशनल रिलेशंस में अगर कोई टॉपिक आता है इंडिया और वियतनाम के रिलेशंस के रिगार्डिंग, तो आप में अब उसमें एक पॉइंट ऐड कर सकते हो। बस यहाँ पर एक पॉइंट एडिशनल पॉइंट बन जाता है और इसमें ज़्यादा कुछ आपको आ, कि मतलब इस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर पूरा पूरा आर्टिकल आएगा तो ऐसा कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा। बस यहाँ पर एक पॉइंट आप रेडी कर सकते हो, वो ये है कि देखो आज के टाइम पर वियतनाम ने पहला ऑनरेरी कंसल इन इंडिया को अपॉइंट कर लिया है, नाम है श्रीनिवास मूर्ति जी। ठीक है, यहाँ पर आप कह सकते हो इनकी ये पोजीशन होल्ड करना है कर्नाटका के अंदर। और यहाँ पे आप लोग देख पाओगे क्या क्या चीज़ें बताई गई हैं कि इसकी वजह से जो दोनों ही कंट्रीज़ हैं, दोनों के बीच में जो कॉपरेशन है वो काफ़ी ज़्यादा डीपन देखने को मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र आएगा। इससे ऑब्वियस सी बात है दोनों के रिलेशंस के ऊपर भी काफ़ी हद तक इफेक्ट पड़ेगा। तो एक इंडस्ट्रियलिस्ट हैं जिनका नाम है एन एस श्रीनिवास मूर्ति जी, ठीक है, ये बेंगलुरु के अंदर रहने वाले व्यक्ति हैं, इनको अपॉइंट कर लिया गया है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, ये पहले honorary consul general of Vietnam होने वाले हैं जो कि इंडिया से बिलोंग करेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। ये first honorary consul general India है, ऑफ वियतनाम है जो कि इंडिया से हैं। साथ ही साथ अगर हम दुनिया भर में नंबर की बात करें तो ये नाइनटीन्थ नंबर पर आते हैं। साथ ही साथ थर्ड कंसल जनरल अपॉइंटेड हैं जो कि यहाँ पर इस साल अपॉइंट करे गए हैं। ठीक है, अभी तक यहाँ पर आप कह सकते हो इससे इनसे पहले दो लोगों को और as a consul general appoint किया गया है, लेकिन अभी यहाँ पर ये तीसरे व्यक्ति हैं, ऐसा यहाँ पर वियतनामीज़ एम्बेसडर का कहना है। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में बताई गई, इनके बारे में थोड़ा सा प्रोफाइल वगैरह बताया गया। एक बिजनेसमैन है, ठीक है, इनकी कुछ फैक्ट्रीज़ वगैरह हैं, अगरबत्ती इसकी मैन्युफैक्चरिंग होती है, ऐसे यहाँ पर कुछ चीज़ें बताई गई हैं। Then उसके बाद यहाँ पर हो क्या रहा है कि देखो इन दोनों के रिलेशंस के बारे में डिस्कशन किया गया है। टेलीफोनिक कन्वर्सेशन भी हुआ है सैटरडे में, जहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने नरेंद्र मोदी जी ने कॉन्ग्रेचुलेशन किया जो वहाँ के वियतनाम के प्राइम मिनिस्टर है उनको। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर इन दोनों के रिलेशंस के बारे में डिस्कशन किया गया कि आज के टाइम पर दोनों के रिलेशंस काफ़ी अच्छे भी हैं और आने वाले टाइम पे भी अच्छे होने चाहिए, उसके ऊपर रेगुलर वर्क किया जाएगा। ऐसे हमारे प्राइम मिनिस्टर का भी कहना है कि दोनों के बीच में जो पार्टनरशिप है वो मेंटेन रहनी चाहिए। ओके, फिर उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक आर्टिकल है जहाँ पर प्रशांत भूषण साहब ने बोला यह है कि जो फ्रीडम ऑफ स्पीच आज के टाइम पर वो अंडर सीज आपको देखने को मिलेगी। कहीं ना कहीं इसके ऊपर दबाव तो बन जाता है, फ्रीडम ऑफ स्पीच आपको कहीं ना कहीं नहीं देखने को मिलेगी, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो आप लोग देख पाओगे यहाँ पर एक केस का इस्तेमाल किया गया है, वो है भीमा कोरेगांव केस वाला, ठीक है, जो कि हमने अभी दो दिन पहले काफ़ी डिस्कशन किया था इसके बारे में। आपको मालूम होगा एक व्यक्ति पिछले दिनों काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थे जिनका नाम था फादर स्टान स्वामी, ठीक है, तो इनकी डेथ हो गई थी।
और ये व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में कवर करे गए थे। बोला ये जा रहा था कि इन्होंने अपनी बात रखी थी और उसकी वजह से यहाँ पर आप कह सकते हो कि इनको अरेस्ट वगैरह किया गया, ये सारी चीज़ें हुई हैं और फिर उसके बाद इनकी हेल्थ वगैरह ख़राब हो ही गई थी और फिर उसके बाद इनकी डेथ हो गई है। तो बोला ये जा रहा है फ्रीडम ऑफ स्पीच कहीं ना कहीं आपको ये कम होता हुआ नज़र आएगा। अगर यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है जो कि आप लोगों से मैं पूछना चाहूँगा, बाकी तो आप लोग यहाँ पर देख ही पाओगे, कुछ भी इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। तो फ्रीडम ऑफ स्पीच कौन से आर्टिकल में आता है, ज़रा ये भी नीचे कॉमेंट सेक्शन में बता देना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। काफ़ी बार मैंने इसके बारे में डिस्कशन किया हुआ है तो पता होना चाहिए। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है इंडिया ने हैंड ओवर किया रिलिक्स टू जॉर्जिया। जॉर्जिया भी एक कंट्री है, वहाँ पर इंडिया ने हैंड ओवर किया है जो भी यादें हैं, ठीक है, जॉर्जिया की क्वीन से रिलेटेड उसको। अब यहाँ पर ये क्या मुद्दा है तो इसको चलो हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर बोला गया है जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, वो सैटरडे में उन्होंने अटेंड करी है एक फॉर्मल हैंडिंग ओवर सेरेमनी को यहाँ पे अटेंड किया है। और आप कह सकते हो उसके अंदर जो सेवनटीन सेंचुरी की क्वीन थी सेंट केटेवन टू जॉर्जिया, यानी कि जॉर्जिया की एक क्वीन थी, तो इनके काफ़ी सारे रिलिक्स थे, इनकी यादें हैं जो कि यहाँ पर हैंड ओवर करी गई हैं हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर के द्वारा, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। लगभग 16 साल बाद यहाँ पर ये ये जो इनकी यादें हैं वो सब गोवा के अंदर देखने को मिली थी, गोवा में फाउंड करी गई हैं और यहाँ पर अब उनको हैंड ओवर कर दिया गया है। जयशंकर साहब आज के टाइम पर दो दिन की विजिट पर हैं जॉर्जिया में, और जॉर्जिया एक स्ट्रेटेजिकली काफ़ी इंपॉर्टेंट कंट्री है भारत के लिए भी, ठीक है। तो उसी वजह से अगर हम बात करें रिलेशंस भी दोनों कंट्रीज़ के आपको अच्छे ही देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर एक स्पेशल डे है ऐसा बोला गया, जहाँ पर हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर साहब ने हैंड ओवर कर दिया है कुछ होली रिलिक्स को, जो कि आप कह सकते हो सेंट क्वीन केटेवन को बिलोंग करती थी और ये क्वीन जॉर्जिया की देखने को मिलेंगी। इनके कुछ रिलिक्स गोवा से फाउंड करे गए थे जो कि आज के टाइम पर हैंड ओवर कर दिए गए। ओके, तो ये छोटा सा आर्टिकल था, इसमें भी ज़्यादा कुछ नहीं है, कर क्या सकते हो इसमें जाकर आप लोग देख सकते हो जॉर्जिया कहाँ पर एग्जैक्टली लोकेटेड है मैप में। जहाँ पर भी आपको कोई भी कंट्री देखने को मिलती है अगर न्यूज़पेपर में, तो जाकर फटाफट उसको मैप में देख लिया करो। मैप बार बार देखने की आदत बनाओ, क्योंकि अपने पास एटलस हमेशा रखा करो, ठीक है। जो भी दिमाग में आ रहा है मैप को बार बार देखो, जिससे कि आप लोगों को मैप के बारे में क्रिस्टल क्लियर चीज़ें होने लगेगी। पहले मुझे भी बहुत दिक्कत होती थी मैप के लिए, लेकिन जब से मैंने कंटिन्यू करा था इसको, काफ़ी टाइम पहले कंटिन्यू कर लिया था मैंने, तो फिर लगभग मतलब कंसिस्टेंसी देखो बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद क्या हुआ, चीज़ें मेरे माइंड में सेट होने लगी। मैं बार बार मैप देख लेता था, छोटी से छोटी चीज़ भी अगर मुझे याद आती थी यार, तो मतलब अगर मैं पढ़ता था कहीं पर भी न्यूज़पेपर में, तो मैं जाकर मैप में उसको देख लेता था। तो आप लोग भी क्या करना, फटाफट मतलब लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करनी, आलस बिल्कुल भी नहीं करना है, जाकर उसको मैप में देख लिया करो। आपके हाथ में फ़ोन है आज के टाइम पर, फ़ोन में जरी सी देर में गूगल मैप ओपन हो जाएगा, वहाँ पर जाकर कंट्री का नाम टाइप कर देना, वो आपको वहाँ पर मैप के अंदर ले जाएगा, तो वहाँ पर भी आप लोग जाकर देख सकते हो, ठीक है।
आज के टाइम तो चीज़ें और ज़्यादा आसान हो चुकी हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आते हैं पेज नंबर एट के ऊपर। यहाँ पर एक आर्टिकल दिया गया है, ठीक है, ये भी एक छोटा सा आर्टिकल है, वनडे एग्जाम्स के लिए ज़्यादा कुछ आपको देखने को मिलेगा नहीं। तो जो बाइडन ने नॉमिनेट कर लिया है गारसिटी को as a ambassador towards India, यानी कि एक एम्बेसडर आ चुके हैं इंडिया के प्रति और नाम है मेयर एरिक गारसिटी। ये मेयर कहाँ के हैं? ये हैं लॉस एंजल्स के मेयर हैं। तो यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन ने इनको नॉमिनेट किया है। इनके बारे में काफ़ी कुछ बताया गया है, काफ़ी कुछ यहाँ पर बढ़िया वर्क किया है इन्होंने। काफ़ी लंबे समय से ये मेयर आपको देखने को मिलेंगे लॉस एंजल्स के। नाउ अब यहाँ पर एम्बेसडर टुवर्ड्स द इंडिया आपको ये बनते हुए नजर आएंगे, इनको अपॉइंट कर लिया गया है। उसके बाद यहाँ पर इंडिया और अमेरिका के रिलेशंस के बारे में डिस्कशन किया गया कि दोनों के जो डिफेंस और सिक्योरिटी डायमेंशंस हैं वो भी आज के टाइम पर ग्रो होते हुए नजर आएंगे। और हालांकि हम लोग बात करें बायलैटरल ट्रेड भी दोनों का ग्रो हो रहा है, चाहे व्यापार की बात करें, ट्रेडिंग रिलेशनशिप्स भी अच्छे हैं और चैलेंजेस में भी दोनों साथ मिलकर काम करते हैं, ठीक है। और भी बहुत सारी चीज़ें हो गई जहाँ पर ये दोनों कंट्रीज़ मिलकर वर्क वर्क करती हैं साथ में। साथ साथ जो दोनों के रिलेशंस हैं वो आपको मल्टीलेटरल फोरम में अगर हम बात करें तो यहाँ पे डेवलप होते हुए नजर आएंगे। तो देखो जैसे कि सबसे बड़ा नाम लिया गया है क्वाड का, तो क्वाड में भी आपको बहुत सारी कंट्रीज़ देखने को मिलेंगी, जैसे कि इंडिया, यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया। यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा कि दोनों ही कंट्रीज़ मिलकर वर्क करती हैं और भी यहाँ पर आ, मतलब कि रिलेशंस है जो कि काफ़ी बेहतर आपको देखने को मिलेंगे दोनों ही कंट्रीज़ के आज के टाइम पर। नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर यह है, अमित शाह यानी कि जो हमारे होम मिनिस्टर हैं, इनका कहना यह है कि अभी आपको मालूम होगा हाल ही में एक मिनिस्ट्री क्रिएट करी गई थी, मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन, ठीक है, जो कोऑपरेटिव्स हैं उनके लिए यहाँ पर एक तरीके से उसको और ज़्यादा मजबूत करने के लिए, ठीक है, मतलब कोऑपरेशन का मतलब क्या है, साथ में लेकर चलना सबको, सबका कोऑपरेशन करना, तो उसके लिए और ज़्यादा मजबूत करने के लिए एक मिनिस्ट्री बनाई गई थी, मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन। उसको चेयर कौन करेंगे, वो करेंगे हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह जी। तो उसके बारे में यहाँ पर कुछ आपको डिस्कशन देखने को मिलेगा। फिलहाल आप लोग छोड़ भी सकते हो, यहाँ पे कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। फिलहाल क्या है, इन कोऑपरेटिव्स को और ज़्यादा यहाँ पे स्ट्रेंथन करने का ये वर्क करने वाले हैं, इनके द्वारा स्टेटमेंट दिया है। नेक्स्ट आर्टिकल पेज नंबर नाइन पर आएंगे तो यहाँ पर आपको कोरोना से भरा हुआ पूरा का पूरा पेज देखने को मिलेगा। ये दिक्कत, वो दिक्कत, ये वैक्सीन, वो वैक्सीन, ठीक है, ये काफ़ी कुछ डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी, इसको आप लोग छोड़ भी सकते हो, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, आप लोग को ज़्यादा यहाँ पर कोविड के ऊपर आप ध्यान नहीं देना है। कोविड के रिगार्डिंग आपके बहुत सारे आर्टिकल्स तैयार हो गए होंगे, बहुत सारे नोट्स आपने ऑलरेडी बना भी लिए होंगे, बहुत सारे एडिटोरियल्स भी कवर कर लिए होंगे जो कि हम लोग डेली बेसिस पे कवर करते रहते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल अगर हम बात करें पेज नंबर टेन के ऊपर आएंगे, दैट इज़ वर्ल्ड सेक्शन, दुनियादारी में क्या चल रहा है। सबसे पहले यहाँ पे अफगानिस्तान आज के टाइम पर आप कह सकते हो कि तालिबान वगैरह क्या कर रहा है, तालिबान आज के टाइम पर बहुत सारी जगह पर कैप्चरिंग करता हुआ नजर आएगा। क्यों? क्योंकि यूएस के ट्रूप्स आज के टाइम पर लगातार विड्रॉ करते हुए नजर आएंगे और उसी तरीके से तालिबान ने अपने फाइटर से बोला है कि जो भी क्रॉसिंग्स हैं, चाहे वो वेस्टर्न अफगानिस्तान के साइड पर हो, ठीक है, उन क्रॉसिंग्स को बंद कर दिया जाए, ठीक है, उनको सीज़ कर दिया जाए और यहाँ पर सीज़ करते हुए नज़र आएंगे टेरिटरीज़ को। और साथ ही साथ यहाँ पर बोला यह जा रहा है कि तालिबान ने क्लेम किया है लगभग 85% जो कंट्री है वो यहाँ पर कैप्चर कर चुका है और आने वाले टाइम पर चीज़ों को और ज़्यादा कैप्चरिंग देखने को मिलेगी। तालिबान अपना पूरी तरह से कंट्रोल बनाना चाहता है। अभी बहुत सारे एरियाज़ है जहाँ पर पूरी तरह से कैप्चर कर चुका है, वहाँ से ट्रूप्स को भगा दिया है, जो भी अफगानिस्तान की सरकार के आप कह सकते हो कि ट्रूप्स वगैरह देखने को मिलेंगे। काफ़ी हद तक वो लोग भाग गए हैं, दूसरी तजिकिस्तान के अंदर चले गए हैं बहुत सारे लोग ऐसी सिचुएशन देखते हुए। तालिबान आपको क्या मतलब बहुत लोग पूछते हैं क्या है तालिबान, तो देखो तालिबान को बहुत सारी कंट्रीज़ जो हैं एज अ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन देखती हैं और तालिबान के अंदर आपको साठ से सत्तर हज़ार लोग ये देखने को मिलेंगे, ठीक है, जो कि आज के टाइम पर काफ़ी हद तक ख़तरनाक होते हुए नज़र आ रहे हैं। और आने वाले टाइम पे आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में देखने को मिलेगा, जैसा कि मैं हर बार बताता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप लोगों को देखो एक और कंट्री को देखना है तो आपके पास आज के लिए मैप में एक जो मैंने बताई है एंटीगुआ बरबूडा, उसको भी देखना। सेकंड आप उस वियतनाम को देखना, थर्ड आप लोग देखना जॉर्जिया को, और फोर्थ आप लोग यहाँ पर देखना हेती को, ठीक है। हेती भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। हेती कंट्री को मैं ऑलरेडी दिखा चुका हूँ मैप में, काफ़ी कुछ यहाँ पर मैं बता चुका हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ यह हूँ कि जो हेती आज के टाइम पर हुआ क्या है, ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में कवर इसलिए करी जा रही है क्योंकि वहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं उनको मार दिया गया था, ठीक है। तो जो प्रेसिडेंट जोवेनल मोइसी हैं इनको मार दिया गया, इनको असैसिनेट किया इनके घर में ही, उसी वजह से यहाँ पर आर्टिकल न्यूज़ में आया, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है किसी भी कंट्री के प्रेसिडेंट को घर में जाकर मार देना। तो आज के टाइम पर हो क्या रहा है, यूएन अपने ट्रूप्स, हेती ने ही बोला यह है यूएस से कि आप अपने ट्रूप्स वगैरह को भेज दो ताकि जो पोर्ट्स वगैरह उनको सिक्योर किया जा सके, एयरपोर्ट और भी बहुत सारी जगह हैं वहाँ पर सिक्योरिटी बनाई जा सके, क्योंकि आज के टाइम पर बहुत सारी प्रॉब्लम्स हेती के अंदर क्रिएट होती हुई नजर आएगी। हेती आपको कैरिबियन सी के अंदर एक कंट्री देखने को मिलेगी छोटी सी, जिसके पीछे डोमिनिका रिपब्लिक है और आगे आपको मुझे याद नहीं आ रहा आगे कौन सी कंट्री थी, ठीक है, आगे भी आपको क्यूबा, शायद क्यूबा देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, यूएस ने ऑलरेडी यहाँ पर बोला है कि हम लोगों ने सेंड कर दिए हैं, हम लोग सेंड करने वाले हैं एफबीआई को, और ये सब हम लोग सेंड करेंगे कहाँ पर, पोर्ट आउ प्रिंस पर। पोर्ट आउ प्रिंस जो है हेती की कैपिटल है, तो इसके बारे में ध्यान रखना, ठीक है। तो अभी क्या हो रहा है, सिचुएशन क्रिएट हो रही है, तो इसी वजह से जो कंट्रीज़ हैं वो अपने आप कह सकते हो फोर्सेस वगैरह को वहाँ पे भेजें ताकि शांति को बनाया जा सके। नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर यह है, नौ लोगों की जान चली गई, एक एक्सट्रीमिस्ट अटैक हुआ है सोमालिया कैपिटल के अंदर, ठीक है, आठ लोग इंजर्ड हैं, तो कुछ खास नहीं आर्टिकल। Now next article क्या है, चाइना ना अपने जो भी सिटीजन्स है उनको इवैक्यूएट कर रहा है अफगानिस्तान से। ऑब्वियस सी बात है, चाइना के बहुत सारे सिटीजन्स आपको अफगानिस्तान के अंदर देखने को मिलेंगे जो कि फंसे हुए हैं, तो वहाँ से उनको निकालता हुआ नजर आएगा। चाइना ने लगभग इवैक्यूएट किया लगभग अपने 210 नेशनल्स फ्रॉम अफगानिस्तान, और जैसे जैसे यहाँ पर यूएस विड्रॉ करता हुआ नज़र आ रहा है, उसी के बाद यहाँ पर ये सारी कंट्रीज़ जो हैं अपने भी नेशनल्स को निकालती हुई नज़र आएंगी। तो एक ज़ियामन एयरलाइंस फ़्लाइट है जो कि डिपार्ट करी है काबुल से, और मतलब कि और काबुल से यहाँ पर उसने डिपार्ट किया सिटी ऑफ वुहान यानी कि चाइना के अंदर, और उसके अंदर बहुत सारे लोग यानी जो चाइनीज़ सिटीजन्स हैं उनको यहाँ पर जो भी फंसे हुए थे अफगानिस्तान के अंदर वहाँ से निकाल कर वापस से चाइना लेकर आया गया है, ऐसा बोला गया है यहाँ पर, ठीक है। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है जहाँ पर चाइना ने भी अपने नेशनल्स को इवैक्यूएट कर लिया है अफगानिस्तान से। नेक्स्ट एक और छोटा सा आर्टिकल है जहाँ पर बात करी गई है इंडियन ओरिजिन एरोनॉटिकल इंजीनियर हैं जो कि स्पेस के अंदर फ्लाई करेंगी। ये पिक्चर आप लोग देख सकते हो, नाम है इनका श्रीसा बंदला, ठीक है। तो ये जो श्रीसा बंदला है ये 34 ईयर ओल्ड एरोनॉटिकल इंजीनियर हैं। ये एक तरीके से थर्ड इंडियन ओरिजिन वुमेन बनेगी जो कि स्पेस के अंदर ट्रैवल करेंगी और आप कह सकते हो कि हाँ जो कि फ्लाई करने वाली हैं as a part of Virgin Galactic का पार्ट बनकर ये फ्लाई करने वाली हैं। ये पहला क्रूड फ्लाइट टेस्ट होने वाला है जो कि संडे में होगा, ठीक है। तो उसी वजह से यहाँ पर आर्टिकल न्यूज़ में है। तो मिसेस जो बंदला है इनका जन्म हुआ था गुंटूर के अंदर जो कि आंध्र प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा, और ये बड़ी हुई है कहाँ पर, ह्यूस्टन टेक्सास के अंदर में। ये ज्वाइन करने वाली हैं किसको, सर रिचर्ड ब्रांसन को, जो कि कंपनी के बिलियनियर फाउंडर हैं, और उसी के साथ जो यहाँ पर मिशन होगा इसके अंदर ये वर्क किया जाएगा। और दूसरी चीज़ आप कह सकते हो कि ये काफ़ी ज़्यादा ऑनर्ड हैं, आप कह सकते हो इस पूरे अमेजिंग क्रू का पार्ट बनने के लिए। साथ ही साथ यहाँ पे जो मिशन है इसका आप कह सकते हो कि इसको अवेलेबल बनाया गया सभी के लोगों के लिए, ऐसा इन्होंने ट्वीट किया गया और इनके द्वारा ट्वीट किया गया। और अब देखते हैं आने वाले टाइम पे क्या सिचुएशन होती है। तो इनका नाम आप याद रख सकते हो, वनडे एग्जाम में ये आर्टिकल पूछा जा सकता है। उसके बाद बात करेंगे साइंस एंड टेक्नोलॉजी की, तो यहाँ पर कुछ भी आर्टिकल इंपॉर्टेंट इतने नहीं देखने को मिलेंगे, काफ़ी सारे जनरल से आर्टिकल हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे, ये सिर्फ नाम याद रख सकते हो। 2020 का जो मिलेनियम मिलेनियम टेक्नोलॉजी प्राइज़ है वो दो व्यक्ति को गया है, वो दो व्यक्ति आपको ये देखने को मिलेंगे। एक का नाम है बाला सुब्रमण्यम, ये राइट साइड में देखने को मिलेंगे। दूसरे का नाम है डेविड क्लेनरमन, ये आपको लेफ्ट साइड में देखने को मिलेंगे। तो ये दोनों व्यक्ति न्यूज़ में है, किस वजह से न्यूज़ में है तो आपको देखना यह है, ये सीक्वेंस टेक्निक की वजह से न्यूज़ में आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। मतलब फिलहाल आप एक बार रीड मार लेना साइंस एंड टेक के पेपर को, यहाँ पे कुछ आपको ज़्यादा आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे मिलेंगे नहीं, ठीक है। इसको एक बार रीड करके ही छोड़ देना। नेक्स्ट हमने आपको मालूम होगा कल एडिटोरियल ने डिस्कस किए थे, मैंने आपको कहा था कि हम लोग आज एडिटोरियल डिस्कस करेंगे, तो मैं आपको बता देता हूँ कि एडिटोरियल्स के अंदर क्या क्या था कल। नाउ यहाँ पे डिस्कशन करेंगे हम लोग अपने कल के एडिटोरियल्स का। तो बेसिकली तीन आर्टिकल हैं जो कि हमें डिस्कस करने हैं। इसमें हम लोग सेक्शन 66 के बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे बात करने वाले हैं डेमोक्रेसी के बारे में। अगर डेमोक्रेसी को ज़्यादा अल्टीमेट लेवल पर होती है तो उससे भी नुकसान आपको देखने को मिलेगा, जैसा कि इंडिया के अंदर देखने को मिल जाता है। देन उसके बाद एक आर्टिकल हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं मर्डर ऑफ अ प्रेसिडेंट, जो कि अभी हमने बात करी थी। तो ये आर्टिकल सैटरडे के हैं, कल हमने डिस्कशन नहीं किया था, इसका हेडेक होने लगा था मुझे, तो उसी वजह से हम लोग इसको नहीं कर पाए थे। पहला आर्टिकल बात करता है जो ये सेक्शन 66 ए है, इसको एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने बहुत पहले ही स्ट्रक डाउन कर दिया था, लेकिन आज के टाइम पर इसका इस्तेमाल होता हुआ नजर आएगा और आप कह सकते हो कि काफ़ी हद तक इसका इस्तेमाल हुआ है। उसी वजह से आर्टिकल आपको न्यूज़ में देखने को मिलेगा कि आज के टाइम पर सुप्रीम कोर्ट ने देखो पहले ही इसको क्या किया था, मना कर दिया था, स्ट्रक डाउन कर दिया था कि आपको section 66 A of the IT act इस्तेमाल नहीं करना है, जिसको छः साल पहले स्ट्रक डाउन किया गया। लेकिन आज के टाइम पर बहुत सारी जगह पर इसका इस्तेमाल किया गया है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पहले ये बात यह है, ये सेक्शन 66 ए है क्या एग्जैक्टली। तो देखो यहाँ पर मैंने इसके रिगार्डिंग पूरा का पूरा एक आंसर राइटिंग फ्रेम करके दे दिया है। यह आर्टिकल आपका साइबर सिक्योरिटी रिलेटेड इशूज़ से और भी बहुत सारे वेरियस पॉइंट से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर एक नोटिस जारी किया था, उसी वजह से आर्टिकल न्यूज़ में था। इशू यह है कि सात साल बाद भी, यानी सात साल पहले इसको स्ट्रक डाउन किया गया, उसके बाद भी यहाँ पर section 66 A of the IT act इस्तेमाल होता हुआ नजर आएगा। Section sixty, section 66 A has been dubbed as a draconian, इसको ड्रैकोनियन बोला गया है। यहाँ पर बहुत सारे इनोसेंट पर्सनस को अरेस्ट किया गया है और एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया था। 2015 के अंदर एक केस हुआ था Shreya Singhal versus Union of India, ठीक है, वहाँ पर इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल भी बोला गया था। सुप्रीम कोर्ट ने इसको स्ट्रक डाउन क्यों किया? क्योंकि ये कहीं ना कहीं article 19 A sub clause A यानी कि right, right of free speech, यानी कि फ्रीडम है हमें बोलने का, तो इस अधिकार को कहीं ना कहीं ये वॉयलेट करता हुआ नज़र आ रहा था, यानी आप खुल के बोल नहीं सकते हो। अगर आप कुछ बोलते हो तो फिर आपके ऊपर ये सेक्शन 66 ए का इस्तेमाल किया जाएगा और फिर उसके तहत आपको अरेस्ट कर लिया जाएगा। ये सारी चीज़ें देखने को मिलती थी। तो कोई भी लीगल बातें भी, मतलब कोई सही बात है वो भी नहीं बोल सकते थे, ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती थी। उसी वजह से सुप्रीम कोर्ट ने इसको कर दिया था स्ट्रक डाउन, जो कि आज के टाइम पर भी काफ़ी हद तक इस्तेमाल होता हुआ नज़र आएगा। अब यहाँ पर आपको देखना यह है सेक्शन 66 ए एग्जैक्टली किसके बारे में, तो ये डिफाइन करता है कुछ पनिशमेंट्स, ठीक है, आप कह सकते हो पनिशमेंट्स हो गई किसके रिगार्डिंग, जैसे कोई कम्युनिकेशन डिवाइस या फिर आ, कोई भी और दूसरी चीज़ हो गई, मोबाइल फ़ोन और टैबलेट हो गया, यहाँ पर कोई ऑफेंसिव मैसेज अगर आप लोग लिखते हो जिससे कि यहाँ पर एक काफ़ी बवाल क्रिएट होता है, तो उसके प्रति यहाँ पर सेक्शन 66 ए का इस्तेमाल किया जा सकता है और उस व्यक्ति को अरेस्ट किया जा सकता है और फिर उस कार्रवाई को आगे भी बढ़ाया जा सकता है। यहाँ पर तीन साल की सज़ा हो सकती है, तीन साल से बढ़ाकर उसको लाइफ इम्प्रिजनमेंट भी करा जा सकता है, ठीक है। तो उसी वजह से यहाँ पर बोला गया है। साथ ही साथ तीन साल की सज़ा जेल में या फिर फ़ाइन भी चार्ज किया जा सकता है। ऐसी सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। तो मैंने अभी आपको बता दिया, ये देखो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने इस आर्टिकल से निकाल कर रख दिए हैं। अभी हमने देखा कि फ्रीडम ऑफ स्पीच को ये वॉयलेट करता हुआ नजर आएगा और श्रेया सिंघल 2015 वाला जो केस हुआ था वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोला। ये सेक्शन 66 ए क्या है एग्जैक्टली ये है कि अगर आप लोग कोई भी एनोइंस मैसेज लिखते हो तो वहाँ पर आपके खिलाफ सेक्शन 66 ए का इस्तेमाल किया जा सकता है। उसके बारे में छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन है। ओके, नेक्स्ट आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, in defence of India's noisy democracy. यहाँ पर कंपेयर किया गया है चाइना और इंडिया को, लेकिन डिफरेंस काफ़ी बड़ा है। देखो चाइना के अंदर आपको सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी का पूरा का पूरा कंट्रोल देखने को मिलेगा, ठीक है, जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसका पूरी तरह से कंट्रोल देखने को मिलेगा। जो वहाँ की सरकार ने बोल दिया वो बोल दिया, वो पत्थर की लकीर है, ठीक है, वो काम होना ही होगा। सरकार के अंदर बहुत सारी चीज़ें कंट्रोल में देखने को मिलेंगी, लेकिन इंडिया के अंदर एक डेमोक्रेसी है, इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, लेकिन डेमोक्रेसी काफ़ी समय पर का, मतलब काफ़ी बार ऐसा होता है बहुत ज़्यादा ज़्यादा हो जाती है डेमोक्रेसी। कैसे? मतलब कोई चीज़ है उसको लागू करने के लिए भी यहाँ पर क्या चाहिए, सॉरी लागू अगर करना है तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट वगैरह देखने को मिल पाएगा। तो डेमोक्रेसी ने कहीं ना कहीं इंडिया का जो डेवलपमेंट है उसको पीछे खींचा है, ऐसा आप कह सकते हो, क्योंकि चाइना के अंदर सरकार की चलती है, सरकार ने जो कह दिया वो कह दिया, और उसके बाद जो है आप देख पाओगे चाइना आज के टाइम पर कहाँ पर स्टैंड करता है, चाहे वो उसकी इकोनॉमी हुई या और भी वेरियस सेक्टर्स हुए, वो आपको ग्रो करता हुआ नजर आएगा as compare to the India, ठीक है। अब इसके बारे में चर्चा करेगा, ये काफ़ी शानदार आर्टिकल लिखा गया है पैट्रिक हेलर जी के द्वारा यहाँ पर। तो देखो चाइना का जो डेवलपमेंट है आज के टाइम पर वो अल्टीमेट लेवल पर है, मतलब लगातार बहुत बेहतरीन तरीके से चाइना ने डेवलपमेंट किया है अपने यहाँ, और मतलब हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस लोगों को गरीबी से बाहर निकला निकाला है इन्होंने, ठीक है। उसी के साथ अगर हम बात करें इंडिया की डेवलपमेंट की, तो इंडिया का जो डेवलपमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा मिक्स्ड रहा है, ठीक है। लगभग 1990 से इंडिया ने भी डेवलप करा है, ऐसी बात नहीं है, इंडिया ने भी डेवलप किया है, इकोनॉमिक ग्रो हुई है, बट जैसा चाइना का स्पीड से ग्रो हुआ है वैसा यहाँ पर आपको नहीं देखने को मिलेगा। हालांकि चाइना के अंदर आपको सरकार की चलती हुई नजर आएगी, इंडिया के अंदर आपको ज़्यादातर डेमोक्रेसी देखने को मिलेगी, ठीक है। पॉवर्टी वगैरह भी थोड़ी बहुत कम हुई है, लेकिन जैसा चाइना के अंदर हुआ है वैसा आपको यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगा, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। फिर उसके बाद टू डेमोक्रेटिक लाइन के बारे में डिस्कशन किया गया कि देखो इसके पीछे का मेन रीज़न ये भी हो सकता है कि आज के टाइम पर कहीं कहीं पर बहुत ही ज़्यादा डेमोक्रेसी हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर डेमोक्रेसी आपको बरकरार नज़र आएगी, उसकी वजह से भी डेवलपमेंट वगैरह काफ़ी पीछे होता हुआ नज़र आ जाता है, ठीक है। क्योंकि चाइना के अंदर ये चीज़ें नहीं है, चाइना ने जो बोल दिया, सरकार ने बोल दिया, वो काम होना ही होना है। लेकिन यहाँ पर अगर कोई बिल आता है या कोई भी चीज़ आती है तो सबसे पहले आपको प्रोटेस्ट देखने को मिलेगा, चाहे वो कोई सी भी चीज़ के रिगार्डिंग हो, ठीक है। लेकिन चाइना के अंदर ऐसा आपको नहीं देखने को मिलेगा, तो ये कहीं ना कहीं डिफरेंस क्रिएट कर देते हैं, ऐसा यहाँ पर स्टेटमेंट दिया गया है। उसी वजह से चाइना आपको आगे देखने को मिलेगा, ठीक है। अब आप कहोगे कि हाँ डेमोक्रेसी होनी ही नहीं चाहिए, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है, डेमोक्रेसी होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, लेकिन ये ज़्यादा जो टू मच हो जाता है ना वो ना होना चाहिए, जो बीच का रास्ता है वो यहाँ पर रहना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि कुछ ज़्यादा ही हो, जो आपने सुना होगा ना, जो भी चीज़ है अगर उसका आप एक्सेसिव में इस्तेमाल करने वाले हो तो फिर ऑब्वियस सी बात है नुकसान होगा, ज़्यादा कम में इस्तेमाल कर रहे हो तो भी नुकसान ही है, तो उसको एक आपको मीडियम लेवल पर रखना पड़ेगा, तो उस तरीके से हम लोग को चीज़ों को लेकर चलना पड़ेगा।
क्योंकि अगर हम लोग बात करें तो बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर भी, देखो चाइना की बात नहीं करें, चाइना के अलावा बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर भी आपको सरकार की चलती हुई नज़र आएगी, लेकिन वहाँ पर भी डेवलपमेंट नहीं है। लेकिन बहुत सारी कंट्रीज़ ऐसी भी हैं जहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी के चलते तहत भी यहाँ पर उन्होंने काफ़ी अच्छे से ग्रो किया है। तो इंडिया के अंदर भी डेमोक्रेसी है, बट यहाँ पर थोड़ा बहुत जो ग्रोथ है वो कम देखने को मिलेगा as compare to the other countries. ठीक है, अगर हम बात करें भारत के अंदर खुद ही, तो देखो भारत के अंदर अगर अलग अलग स्टेट्स को यहाँ पर कंपेयर किया गया है, बोला ये गया कि आज के टाइम पर आप देख पाओगे जो नॉर्दर्न साइड में आपको बहुत सारे स्टेट्स देखने को मिलेंगे, खासकर तमिलनाडु देखने को मिलेगा, केरला देखने को मिलेगा, यहाँ पर भी आपको एक अच्छी तरीके से डेमोक्रेसी की वजह से डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। तो ऐसा नहीं है कि डेमोक्रेसी की वजह से ही डेवलपमेंट पीछे हो जाता है, लेकिन आपको चीज़ों को मेंटेन करके चलना पड़ेगा। ऐसा भी ना हो कि टू मच डेमोक्रेसी हो जिसकी वजह से आपका डेवलपमेंट भी पीछे रह जाए और जो है आप लोग ऐसी कंट्री से पीछे रह जाओ। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई है और उसी की वजह से अब मैं इन चीज़ों का मैं फोकस करना पड़ेगा और जो है दोनों चीज़ों को मेंटेन करके रखना पड़ेगा। चाइना को पूरी तरह से कंपेयर किया गया है कि चाइना आज के टाइम पर क्या क्या कर रहा है। ठीक है, चाइना के अंदर आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो है सॉल्व होती हुई नजर आएंगी। इनफैक्ट आज के टाइम पर बहुत सारी जगह पर आप कह सकते हो ह्यूमन वायलेशन होता है, ऐसा भी यहाँ पर बताया गया। जैसे कि उइगर मुस्लिम्स का यहाँ पर चर्चा करी गई है कि चाइना को काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया जाता है क्योंकि वो उइगर मुस्लिम्स के प्रति काफ़ी ज़्यादा ह्यूमन राइट वायलेशन करता हुआ नज़र आता है। ठीक है, कहीं ना कहीं यहाँ पर कॉन्ट्रोवर्सी तो क्रिएट होती ही होती है, लेकिन अगर हम बात करें कि आ, मतलब सारी चीज़ें ऐसी चल रही हैं तो ऐसा नहीं है। फिलहाल वहाँ पर भी काफ़ी हद तक आपको डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। इनफैक्ट अगर दो तीन कंट्री का चाइना को सपोर्ट मिल जाता है तो चाइना सबसे आगे निकलती हुई कंट्री आज के टाइम पर आपको ये देखने को मिल जाएगी। ओके, देन उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे बात करी गई मर्डर ऑफ अ प्रेसिडेंट के बारे में, तो हमने अभी डिस्कस किया है जो हेती के प्रेसिडेंट हैं उनका मर्डर कर दिया गया, उनके घर में जाकर मार दिया गया है। लगभग आप कह सकते हो कि तिरपन साल के ये व्यक्ति थे। कैरिबियन कंट्री है हेती, हेती को न्यूज़ में देख लेना, सॉरी मैप में देख लेना, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया है। लगभग यहाँ पर अट्ठाईस आतंकवादी थे जिन्होंने बहुत सारी गोली मारी हैं और इनकी वाइफ को भी एक तरीके से काफ़ी गोलियाँ लगी हैं। तो इनकी वाइफ तो आज के टाइम पर एडमिट हैं हॉस्पिटल के अंदर, बट जो है इन व्यक्ति की डेथ हो चुकी है, उसके बारे में एक छोटा सा स्टेटमेंट दिया गया है। ओके, तो ये थे आर्टिकल। ये सारे आर्टिकल पे अभी मत जाना, ये वाला आर्टिकल अभी आने वाले टाइम पे भी हम लोग को देखने को मिलेगा। बार काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में डिस्कशन किया गया है कि बार काउंसिल ऑफ इंडिया के अंदर जो चेंजेस हुए, अमेंडमेंट हुए हैं, अब इनको लागू करने का टाइम आ चुका है। ठीक है, लेकिन लागू करने से पहले यहाँ पर एक चाहिए होता है प्रेसिडेंट का अप्रूवल। ठीक है, तो sorry chief justice of India का यहाँ पर अप्रूवल चाहिए होता है किसी भी चीज़ को इफेक्ट में लाने से, जो कि अभी यहाँ पर नहीं हुआ है। तो जैसे ही अप्रूवल मिलता है उसके बाद आपको ये बहुत सारे आर्टिकल्स वापस से इस टॉपिक के रिगार्डिंग देखने को मिलेंगे, तो तभी हम लोग इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। फिलहाल ये छोटे छोटे तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल थे, ये हम लोगों ने डिस्कस कर लिए। ओके, नाउ अब चलते हैं अपने आज के आर्टिकल की तरफ।
तो ये आज वाला न्यूज़पेपर है। आज एक आर्टि-, आखिरी आर्टिकल और है जिसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे बात करी गई है यूएपीए के बारे में। तो ये यूएपीए क्या है एग्जैक्टली इसके बारे में जान लेना। यह है अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट। यह प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो यूएपीए को पास किया गया था 1967 में। देखो इसका काम मेन यही है कि जो भी अनलॉफुल एक्टिविटीज़ है उनको रोकी जा सके। नाउ अनलॉफुल एक्टिविटीज़ क्या होती हैं, तो अनलॉफुल एक्टिविटीज़ को यहाँ पर इस तरीके से डिफाइन किया गया है, कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ जो कि इंडिया की टेरिटरी, इंटीग्रिटी या फिर सोवरेनिटी को हर्ट करता है, तो उस टाइप की आप कह सकते हो एक्टिविटीज़ को आ, क्या किया जाएगा, यहाँ पर अनलॉफुल एक्टिविटी के अंदर काउंट किया जाएगा। तो ऐसा कोई व्यक्ति जो कि इंडिया के अगेंस्ट में यहाँ पे काम करता हुआ नजर आएगा, इंडिया की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को नुकसान पहुंचाएगा, इंडिया की सॉवरेनिटी को नुकसान पहुंचाएगा, तो उसके खिलाफ यहाँ पर चार्जेस लगाए जा सकते हैं यूएपीए के अंडर में। ठीक है, नाउ ये जो एक्ट है इसके अंदर जो एब्सोल्यूट पावर होती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में आपको देखने को मिलेगी। साथ ही साथ अगर किसी व्यक्ति को यूएपीए चार्जेस लगाए जाते हैं किसी के ऊपर, तो उसको डेथ पेनल्टी भी हो सकती है, यानी कि मौत की सज़ा भी सुनाई जा सकती है। साथ ही साथ लाइफ इम्प्रिजमेंट यानी कि उम्र कैद भी यहाँ पर हो सकती है, एज अ हाईएस्ट पनिशमेंट इसको देखा जाएगा। देन उसके बाद यूएपीए के अंडर में आपको इंडियन और फॉरेन नेशनल्स दोनों ही को ही चार्ज किया जा सकता है, इसको याद रखना है, आपसे क्वेश्चन बन सकता है। उसके अंदर उसके बाद यहाँ पर एक इन्वेस्टिगेशन एजेंसी वगैरह बैठाई जाती है जो कि आपकी चार्जशीट वगैरह बनाती है 180 दिन के अंदर अंदर। ठीक है, जैसे यहाँ पे किसी व्यक्ति को अरेस्ट किया जाता है उसके बाद 180 दिन के अंदर चार्जशीट तैयार की जाती है, फिर उसके बाद आगे केस चलाया जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर 2004 के अंदर यूएपीए के अंदर हुआ था एक बड़ा बदलाव, और बदलाव ये हुआ कि यहाँ पर टेररिस्ट एक्ट को भी ऐड कर दिया गया, और टेररिस्ट एक्ट को ऐड करने के बाद यहाँ पे यूएपीए टेररिज्म को टैकल करने के लिए भी वर्क करने लगा, और उसी के साथ लगभग चौंतीस टेररिस्ट टेररिस्ट आउटफिट को यहाँ पे बैन कर दिया था यूएपीए के तहत। उसके बाद आप कह सकते हो यहाँ पर फिर अगस्त के बाद लगभग 2019 के अंदर फिर से यहाँ पर एक अमेंडमेंट हुआ, फिर से एक बदलाव हुआ, जहाँ पर आप कह सकते हो कि यूएपीए के अंडर में ये पावर आ गई कि किसी भी इंडिविजुअल को एज अ टेररिस्ट डेजिग्नेशन दिया जा सकता है, मतलब किसी भी व्यक्ति को टेररिस्ट घोषित किया जा सकता है, और ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है किसी व्यक्ति को टेररिस्ट घोषित करना। तो ये सारी पावर्स भी आपको देखने को मिल जाएंगी, ये सब चीज़ भी आ गई थी यूएपीए के अंडर में, तो ये अमेंडमेंट कर करके, बदलाव कर करके ये सारी चीज़ें इसके अंदर ऐड करी गई हैं। नाउ जो ये एक्ट है ये ज़्यादातर फोकस करता है किसके ऊपर, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है, आप कह सकते हो ये जो एक्ट है इसकी जो पावर्स वगैरह हैं वो ज़्यादातर जो डायरेक्टर जनरल होते हैं एनआईए के, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के, उनके पास से आती हैं। ठीक है, ताकि वो एक तरीके से अप्रूवल वगैरह कर सकें और लोगों का जो प्रॉपर्टी वगैरह है उसको भी अटैच किया जा सकता है यूएपीए के अंडर में। तो यूएपीए के बारे में चर्चा हो रही है, यूएपीए को ये क्या चीज़ इतनी ज़्यादा खतरनाक बना दी है, तो इसके बारे में बात करी गई है। यूएपीए को क्या चीज़ इतनी ज़्यादा और स्ट्रॉन्ग बना देती है, तो वो है यहाँ पर आप कह सकते हो नॉन बेलेबल ऑफेंस आपको ये देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं यूएपीए के बारे में डिस्कशन किया गया है टोटली, ये मैंने भी आप लोगों को बता दिया है। आज के टाइम पर ये काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल भी होता है, बहुत ज़्यादा इसको पिछले कुछ दिनों में न्यूज़ में कवर किया भी गया है। ओके, नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। आई होप आप लोगों को अच्छे से ये क्लियर हो गया होगा, लेकिन अभी नहीं कर सकते समाप्त क्योंकि यहाँ पर एक आर्टिकल रह गया है, वो ये है पेज नंबर 14 के ऊपर, that is business section, economy से रिलेटेड आर्टिकल है। जो सर्विस पैनल्स हैं उन्होंने यहाँ पर एक रोड मैप तैयार किया है एक तरीके से कि जो पाँच साल के अंदर अपना जो एक्सपोर्ट है उसको डबल कर देंगे, क्योंकि आज के टाइम पर एक्सपोर्ट को बढ़ाने की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता भी है जिस तरीके से इकोनॉमी वगैरह हमारी डाउन हो रही है। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।